क्या आपके पास भी एक एलेक्ट्रिक कार है और बैटरी फास्ट चार्ज करनी है चलिए जानते हैं सर्वोटेक 30 किलोवाट DC चार्जर से EV बैटरी को फास्ट चार्जिंग करने का प्रोसीजर क्या है DC चार्जिंग की केबल AC चार्जर से थोड़ी हेवी होती है तो उसका ध्यान रखे गन कनेक्ट करते ही डिस्पले पर ग्रीन चार्जिंग बटन पर टैप करते ही आपके सामने दो आप्शन आएंगे RFID कार्ड या फिर QR कोड RFID कार्ड से चार्जिंग करने के लिए कार्ड को इस रीडर पर टैप करे और Servotech Charger आपकी कार्ड से कनेक्ट करके BMS के अनुसार चार्जिंग शुरू कर देगा सिंपल चार्जिंग बन करने के लिए Blue Settle बटन पर टैप करे और फिर से RFID कार्ड को रीडर पर टैप करे चार्जिंग बन सिंपल QR कोड से चार्ज करने के लिए Servotech EV Charging Mobile अप्लिकेशन से QR को स्कैन करे आप चार्जिंग डूरेशन सेलेक्ट या स्किप करके अप में Green Start बटन पर टैप करे और चार्जिंग शुरू हो जाएगी उसी तरह से बन करने के लिए अप में Red Stop बटन पर टैप करें और चार्जिंग बन ध्यान रखिए वालेट में बैलेंस खतम होते ही चार्जिंग बन हो जाएगी इसमें आप कितनी परसंटेज तक बैटरी चार्ज करनी है कितनी देर तक चार्ज करनी है काफी कुछ कस्टमाईज कर सकते हैं कनेक्टिविटी के लिए सभी चार्जर्ज 4G कार्ड, LAN और वाइफाई एनेबल हैं ग्रिट से सप्लाई कट हो जाने पर सभी चार्जर्ज में बिलिंग के लिए 15 मिनट्स बैटरी बैक अप है 30 किलो वाट के DC चार्जर्ज दो मॉडल्स में अविलेबल हैं विद और विदाउट काबिनेट तो EV चलाएं और environment और पैसे दोनों बचाएं ऐसे ही EV और solar related वीडियोज देखने के लिए सर्वोटेक से जुड़े रहें